दोस्तों, गोरखा सैनिकों के लिए ये बात कही जाती है कि अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि उसे डर नहीं लगता तो वो झूठ बोल रहा है, या तो वो गोरखा है। पिछले 200 सालों से गोरखा जवानों ने भारत की सीमा की सुरक्षा की है। बात करें 1971 में इंडिया पाकिस्तान के वॉर की, तब बांग्लादेश को पाकिस्तान से अलग करने में गोरखा सैनिकों का ही बहुत बड़ा योगदान था। यहाँ तक कि इन गोरखा सैनिकों से अंग्रेज भी डरते थे और इसलिए वो उनके बहुत ज़्यादा मुरीद थे। शायद इन सैनिकों की वजह से ही कहा गया है कि nepal एक ऐसा देश है जिसे आज तक कोई गुलाम नहीं बना सका है। लेकिन ये तो बात हुई हिस्ट्री की। अगर बात करें हम प्रेजेंट की, तो पिछले तीन सालों से एक भी गोरखा indian army में ज्वाइन नहीं हुआ है, जो कि भारत के लिए बहुत गंभीर बात है। अब ये बात और भी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि चाइना अब कोशिश कर रहा है कि इसे चाइनीज आर्मी में ज्वाइन कर लिया जाए, और वैसे भी चाइना की आर्मी पहले से ही पावरफुल है, लेकिन गोरखा अगर इसमें ज्वाइन हो जाते हैं तो इसके बाद ये और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगी। लेकिन क्या ऐसा कारण है कि एक भी गोरखा जवान भारतीय सेना में ज्वाइन नहीं होना चाहता है, या इसके पीछे कुछ और रीज़न है, समझेंगे इस वीडियो में।
पिछले साल भी कमांडो स्कूल में भर्ती हुए थे, मगर 40 किलो
गोरखा सेना की इंपॉर्टेंस आप इसी से समझ सकते हैं कि indian army में गोरखा के लिए सात रेजिमेंट है, लेकिन इनमें से एक भी नया जवान पिछले तीन साल से ज्वाइन नहीं हुआ है। हर साल कई गोरखा जवान रिटायर हो जाते हैं, पर उनकी जगह नया जवान नहीं आ रहा है। साथ ही गोरखा सेना की बहादुरी की बात करें तो अठारह सौ चौदह में अंग्रेज और गोरखाओं के बीच में काला पानी का वॉर हुआ था। ये जो वॉर था उसमें अंग्रेजों के पाँच हजार सैनिक का सामना मात्र छह सौ गोरखा सैनिकों ने किया था। अंग्रेजों के पास उस टाइम पे गन, तोप और एडवांस हथियार थे, पर उनके सामने गोरखा सैनिकों के पास उनका फेवरेट हथियार खुखरी और धनुष बाण, यानी कि जो पुराने के टाइम के हथियार थे वो सब थे। लगातार तीन दिन तक युद्ध करने के बावजूद भी अंग्रेजों की सेना नाला पानी के किले पर कब्जा नहीं कर पा रही थी। अंत में अंग्रेजों ने उस किले के पानी को बंद कर दिया था, लेकिन फिर भी तीन दिन के बाद गोरखा कैप्टन बलभद्र सिंह ने अंग्रेजों के सामने सरेंडर नहीं किया था और वो उस युद्ध में शहीद हो गए थे। लेकिन साथ साथ उन्होंने अंग्रेजों के कैप्टन ग्रिसेन को भी मार गिराया था। इस युद्ध में अंग्रेजों ने किले को तो जीत लिया था, पर गोरखा सैनिकों की बहादुरी और साहस से वो इतना ज्यादा प्रभावित हुए थे और इन्फ्लुएंस हुए थे कि उस जगह पर उन्होंने दो स्मारक बनाए, एक तो अंग्रेज कैप्टन ग्रेसरीन का और दूसरा वीर दुश्मन के नाम से कैप्टन बलभद्र सिंह का। सोचिए, अंग्रेजों ने अपने दुश्मनों को भी वीर कहकर सम्मान दिया था। और इस युद्ध के बाद से ही अंग्रेजों ने फैसला लिया था कि nepal के इन सभी युवकों को indian army में ज्वाइन किया जाना चाहिए और उन्होंने gorkha regiment बनाई थी। लेकिन आज उसी बहादुर रेजिमेंट में पिछले तीन साल से एक भी गोरखा जवान ज्वाइन नहीं हुआ है और इसके पीछे का कारण है अग्निपथ स्कीम। भारत सरकार ने जब से अग्निपथ स्कीम लागू की है उसके बाद से भी एक भी गोरखा जवान indian army में ज्वाइन नहीं हुआ है, क्योंकि nepal सरकार इस स्कीम से खुश नहीं है और वो उसका विरोध कर रही है।
किलो का बैटल लोड और अपना निजी हथियार लेकर दौड़ना है।
उनका कहना है कि मात्र चार साल के लिए आर्मी में ज्वाइन होना सही नहीं है। साथ ही nepal के गवर्नमेंट को ये डर है अगर ये गोरखा सैनिक किसी गलत काम के लिए उपयोग में किए गए या फिर nepal की सरकार के खिलाफ ही यूज किए गए तो इसे nepal में बहुत ज्यादा हानि हो सकती है। इसलिए nepal में indian army को ज्वाइन करने के लिए एक भी रैली ही नहीं निकाली है और इस मामले पर अभी तक कोई बातचीत इंडिया और nepal के बीच में भी नहीं हुई। लेकिन ये मामला बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि अब चाइना की गवर्नमेंट इकोनॉमिकली और फाइनेंशियली हर तरफ से nepal की मदद कर रही है ताकि इन सभी गोरखा जवानों को चाइना में ज्वाइन करवा लिया जाए। लेकिन देखने की बात है कि ये मामला कब तक चलता है। वैसे अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ नया जानने को मिला हो तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों।